आज की कार्यपत्रिका है सतहत्तर, विषय है विज्ञान, कक्षा है नौवीं। विद्यार्थी का नाम में आप अपना नाम लिखेंगे और कक्षा अध्यापक में आप अपनी अध्यापक का नाम लिखेंगे। तिथि 25 जनवरी 2021। आज का विषय है हम बीमार क्यों होते हैं और उनके उपचार के नियम। जिज्ञासा दीदी, संक्रामक रोगों का इलाज कैसे किया जाता है? ज्ञान संचारी रोगों को संक्रामक रोग भी कहते हैं। ज्ञान संचारी रोगों को संक्रमण रोग, संक्रामक रोग भी कहते हैं। यह रोगाणु से होता है। रोगाणु वह जैसे कि बैक्टीरिया, फंजाई और वायरस ऐसों को कहा जाता है। जब भी कोई व्यक्ति इन रोगों में से संक्रमित होता है तो उसका शरीर संबंधित संकेत और लक्षण जैसे बुखार, दर्द, सूजन आदि दिखाकर प्रतिक्रिया करते हैं। डॉक्टर चिकित्सा रोगी में रोगों के संकेत और लक्षणों के आधार पर इलाज करता है। संक्रामक रोगों के उपचार के दो उपाय हैं जिन्हें उपचार के नियम भी कहते हैं। उपचार के नियम: रोगों के प्रभाव को कम करना वह रोगों के कारण को समाप्त करना। रोगों के प्रभाव को कम करना, रोगों को तुरंत राहत प्रदान करने के लिए डॉक्टर बीमारी के प्रभाव जैसे बुखार, दर्द, उल्टी आदि को कम करने के लिए कुछ दवाइयाँ देता है। इसे लक्षण आधारित उपचार भी कहते हैं। इसके अलावा रोगी को बेड रेस्ट यानी कि पूर्ण आराम की सलाह दी जाती है ताकि शरीर ऊर्जा का संरक्षण कर सके। रोगों के कारण को समाप्त करना या रोग रोगाणु को समाप्त करना, ये उपचार का दूसरा उपाय है। रोगी की भिन्न चिकित्सा रिपोर्ट, रोगी की भिन्न चिकित्सा रिपोर्टों के आधार पर डॉक्टर बीमारी के सही कारण और रोगाणु के प्रकार की पुष्टि करता है तथा उस रोगाणु को मारने के लिए दवाई औषधि देता है, जिससे रोगी पूर्णतः ठीक हो जाता है। इसी प्रकार की औषधियों के प्रकार: एंटीबायोटिक, एंटीबैक्टीरियल औषधि जीवाणु रोगी के उपचार के लिए, एंटीवायरल औषधि विषाणु रोगी के उपचार के लिए, एंटी फंगल औषधि कवक के उपचार के लिए, एंटी प्रोटोजोआ औषधि प्रोटोजोअल रोग के उपचार के लिए, कृमिनाशक औषधि परजीवी कृमि रोगों के उपचार के लिए। अब हम यहाँ देखते हैं कुछ औषधियों के बारे में। एंटीबायोटिक या एंटीबैक्टीरियल औषधि वह औषधियाँ जिनका उपयोग संक्रमित व्यक्ति के रोग कारक बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु को मारने के लिए किया जाता है, उन्हें एंटी एंटीबैक्टीरियल औषधि कहते हैं, जैसे पेनिसिलिन, टेट्रासाइक्लिन आदि।
एंटीबायोटिक बैक्टीरिया के जीवन चक्र में जरूरी जैव रासायनिक जैव प्रक्रिया को रोक देती है, जिससे बैक्टीरिया मर जाता है। एंटीबायोटिक बैक्टीरिया के जीवन साइकिल यानी कि जीवन चक्र को जरूरी जैविक रसायनों जैव प्रक्रिया को रोक देती है, जिससे बैक्टीरिया मर जाता है। यह जैव रासायनिक जैव प्रक्रिया हर रोगाणु में भिन्न होती है, जिसकी वजह से एंटीबैक्टीरियल औषध केवल बैक्टीरिया जनित रोगों में उपयोगी होती है, ना कि वायरस जनित रोगों में। इसका अर्थ है कि हर रोगाणु की अपनी एक भिन्न जीवन चक्र होता है, जिसके लिए एक भिन्न औषधि का उपयोग किया जाता है। हम एंटीबैक्टीरियल औषधि का उपयोग एंटी प्रोटोजोअल औषधि के विकल्प में नहीं कर सकते हैं। एंटीवायरल औषधि को बनाना एंटीबैक्टीरियल औषधि बनाने की अपेक्षा कठिन होता है। वायरस में अपनी जैव रासायनिक प्रणाली बहुत कम होती है। वायरस हमारे शरीर में प्रवेश करके और अपनी जीवन प्रक्रिया के लिए हमारी मशीनरी का उपयोग करते हैं। इस सीमाओं के बावजूद अब प्रभावशाली एंटीवायरल औषधि भी उपलब्ध है। वायरस में जीवन रासायनिक प्रणाली बहुत कम होती है। वायरस में अपनी तरफ से जीवन रासायनिक प्रणाली बहुत ही कम होती है। वायरस मुख्यतः किसी भी इंसान के शरीर में जाके उसी की जीवन प्रक्रिया को अपना लेता है और उसी की मशीनरी का उपयोग करता है। किंतु आज भी, आज इतनी सीमाओं के बावजूद हम बहुत प्रभावशाली एंटीवायरल औषधियाँ बनाने में कामयाब हैं। प्रश्नों के उत्तर, रोगों का इलाज करने के दो तरीके क्या हैं? रोगों के इलाज करने के दो तरीके हैं। रोगों के प्रभाव को कम करना व रोगों के कारण को समाप्त करना, जो कि ये लिखा हुआ है। ये आपके पहले का उत्तर है। रोगों के प्रभाव को कम करना व रोगों के कारण को समाप्त करना, ये आपके पहले का उत्तर है। दूसरा प्रश्न देखते हैं, एंटीबायोटिक्स किन्हें कहते हैं और ये कैसे काम करती है? वह औषधि जिनका उपयोग संक्रमित व्यक्ति के रोग कारक बैक्टीरिया को दूर करने के लिए हो, उन्हें एंटी बैक्टीरियल कहा जाता है। जैसे कि ये है एंटीबायोटिक औषधियाँ। ये आपका पूरा उत्तर है सेकंड का।
ये पूरा सेकंड का उत्तर है आपका, यहाँ से लेके सेकंड तक, ये दोनों पॉइंट्स, पहला और दूसरा पॉइंट। आपके तीसरे प्रश्न का उत्तर है ये रहा, पहला, दूसरा और तीसरा। वायरस में अपनी जैव रासायनिक प्रणाली बहुत कम होती है। वायरस हमारे शरीर में प्रवेश करके और अपनी जीवन प्रणाली के लिए हमारी मशीनरी का उपयोग करते हैं। ये आपके तीसरे प्रश्न का उत्तर है और ये भी आप लिख लीजिएगा। अब आखिरी प्रश्न है, संचारी रोग क्या होते हैं? एस इन्हीं तीन रोगों के नाम बताइए। संक्रामक रोग को रोग को ही संचारी रोग कहते हैं। रोग जो किसी न किसी रोगजनित कारकों जैसे प्रोटोजोआ, कवक, जीवाणु, वायरस इत्यादि कारण होते हैं। संक्रमण रोग में एक ही शरीर में से अन्य शरीर में फैलने की क्षमता होती है। मलेरिया, टाइफाइड, चेचक जैसे इत्यादि संक्रामक रोग के उदाहरण है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा और आपके लिए उपयोगी है तो इसे लाइक कीजिए और अपने मित्रों में शेयर कीजिए। और आप अगर हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारे नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। धन्यवाद।